भारत में पाई जाने वोले बकरियों में जबनापारी होती है सबसुन्दर बकरी बोला जाता है चबनापारी को पहचानने के लिए इसका जो कान होता है लंबा होता है फोल्डेड होता है जिसे सुखी पत्ती पिच्की होती है वो इस तरह से है जो फेस होता है वो कर्व आकरका होता है रोमेन बोलते है उसको नाग जो हता हो धसा होता है सिंग इसकी मेडियम साइज में होत जरीयों के जो पीछे वाला पैर होता है उसमें बड़े-बड़े बाल होते हैं इस वीडियो में तो जो दिखाया गया है वो कटे हुए बाल है इसलिए छोटा है अदरवाइस उसमें बड़े-बड़े बाल होते हैं पहचानने के लिए जो बकरा होता है उसमें उसके फेज प बकराईद के टाइम पर अब इसमें तोतवपरी की बात करें तो वह जमुनापारी और सिरोही का दोनों का क्रास होता है ये जमुनापारी प्योर बिट का बकरा है ये ब्लीडर बकरा है इसलिए इसको अलग से रखा गया है फिर फिरुही की बात करें तो इसमें spotted आते हैं एक गहरा भूला और हल्का भूला तेन कलर में होता है इनका सीम जो होता है वो medium साइज से लेकर के लंबा भी होता है कुछ में और कुछ में जो होता है पीछे मुडा हुआ होता है कान जो होता है वो मीडियम साइज में होता है जब उन अपारी से छोटे होते हैं ठंडी के मौसम है इसलिए इनका जो सरीर है थोड़ा सीधा सीधा दिख रहा है नहीं तो पीठ की हटी जो होती है वो पूरा एक कर्व वाकार का दिखता है सिरोही में एक खास करेक्टर होता है जो हटी उपर की होती हो कर्व होता है सिरोही प्रजायत की बकरिया ठंड और गर्म दोनों मौसम में आराम से रह लेती है इसलिए हर जगह पाई जाती है बकरी के रीड की हटी में जो कर्व होता है इसमें पूरा क्लियर दिख रहा है फ्य भूरा कलर, घ्राव होड़ाए होते हैं, थो इंकर काम को असी तली जो कर लड़ा होते हैं अचिछ wouldn क्छ चक कर नरिं। जह भी दिखाई दे रहा है यह प्रीडर बकरें हैं इसलिए इनको अलग से रखा गया है। बकरों की जो सरीर के बाल होते हैं बकरियों की सरीर के बाल की कंपेर में थोड़ा से बड़े होते हैं